Welcome to ambitiousbaba.com। आज हम लोग बॉक्स बेस्ड इनपुट आउटपुट या मैट्रिक्स बेस्ड इनपुट आउटपुट के क्वेश्चंस करेंगे। ये आपके 2017 के मेंस एग्जामिनेशन में, 2018 में इसके क्वेश्चंस पूछे गए हैं, यानी कि आप ये समझ सकते हैं कि ये एक बिल्कुल लेटेस्ट ट्रेंड है आपके अपकमिंग एग्जामिनेशंस के लिए। तो आइए चलिए ज़रा इसे देखते हैं और समझते हैं यहाँ पे क्या हो रहा है। तो देखिए, आपके पास चार बॉक्सेस गिवन हैं। पहला बॉक्स ये हमारा इनपुट है और इसके तीन स्टेप्स फ्रेम किए गए हैं। एज यूजुअल, जैसा हमें पता है इनपुट आउटपुट में हमें क्या करना होता है, हमें ये समझना होता है कि ये स्टेप्स फॉर्म कैसे किए जा रहे हैं। तो आइए चलिए ज़रा इसकी स्टडी करते हैं और ये देखते हैं कि ये सारे स्टेप्स किस तरीके से फॉर्म किए जा रहे हैं। देखिए, अगर इनपुट से फर्स्ट स्टेप को ध्यान से देखें तो आपको एक बात नजर आएगी कि देखिए फर्स्ट सेल की बात करें तो यहाँ देखिए नंबर फोर है, फिर सेकंड कॉलम में आइए, फर्स्ट रो में देखिए number two, number three, number seven, number nine, number eight, number five. यानी नंबर्स की पोजीशन में तो कोई चेंज नहीं हुआ, नंबर्स अपनी जगह ही हैं, इनमें कोई बदलाव नहीं हुआ। लेकिन अगर अल्फाबेट की बात करें तो देखिए आई और यू एल, इन दोनों को ध्यान से देखिए तो आई और यू एल ने आपस में अपनी पोजीशन एक्सचेंज कर ली है, है ना। यू एल चला गया है आई की जगह और आई आ गया है यू एल की जगह। तो ये जो एरो मार्क है ये बेसिकली कि, किसके चेंजेस के लिए, अल्फाबेट के चेंजेस के लिए है। इसी तरह R S and O, O और आर एस ने भी आपस में अपनी पोजीशन एक्सचेंज की। Then F and E K, F and E K, देखो ई के और एफ, एफ आ गया ई के की जगह और ई के आ गया एफ की जगह। Similarly M T and A C, M T और ए सी ने भी आपस में अपनी पोजीशन चेंज की। तो देखो ये हमें एक फ्रेश इनपुट गिवन है, इसमें हमें यही काम करना होगा कि जो अल्फाबेट है उनकी पोजीशन आपस में क्या करना होगा, चेंज करना होगा। ये तो हुआ है इनपुट से स्टेप वन के चेंज। आइए जरा स्टेप वन से स्टेप टू के चेंज को समझें। तो देखिए स्टेप वन से टू के चेंज के लिए आपको कुछ कंडीशंस गिवन है फॉर स्टेप टू। ये दो कंडीशन आपको दी गई हैं स्टेप टू फ्रेम करने के लिए। तो आइए चलिए इन, इन, इनको पढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ क्या दिया गया है, क्या कंडीशन दी गई है। तो बोला गया if the alphabet contains one vowel and one consonant.
अगर हमारे पास अल्फाबेट में एक वॉवेल हो, एक कॉन्सोनेंट हो and the number with them is greater than three यानी मोर देन थ्री, तो एक वॉवेल एक कॉन्सोनेंट होना चाहिए और उसके साथ का नंबर क्या होना चाहिए, तीन से ज्यादा होना चाहिए। Then subtract three from the given number, तो उस नंबर से क्या करना है, तीन माइनस करना है। चलिए जरा देखते हैं ये कहीं लग रहा है क्या। तो स्टेप वन में देखा, ये वाला देखो, सबसे पहले ये इस सेल को देखते हैं। U is a vowel, L is a consonant, तो एक वॉवेल और एक कॉन्सोनेंट हो गया, यानी ये कंडीशन सेटिस्फाई। अब इसके साथ का नंबर तीन से बड़ा होना चाहिए, तो yes four, four is greater than three. तो देखिए यहां पर क्या किया गया, फोर से माइनस थ्री कर दिया गया, फोर से थ्री को माइनस कर दिया, तो यू एल फोर से ये बन गया यू एल वन, तो फोर से थ्री क्या कर दिया, माइनस कर दिया। यहां देखें तो दोनों कॉन्सोनेंट थे, यानी देखो यहां देखो एक वॉवेल और एक कॉन्सोनेंट है और इसके साथ का नंबर तीन से बड़ा है, तो एट माइनस थ्री करना होगा। तो देखिए एट माइनस थ्री किया गया, एट माइनस थ्री बिकम्स फाइव। ठीक है, यहां भी देखिए एक वॉवेल है और एक consonant, A is a vowel, C is a consonant, तो और इसके साथ का नंबर थ्री से बड़ा है, तो इसमें से भी थ्री माइनस होगा, सेवन माइनस थ्री, देखो ए सी फोर बन गया होगा। तो आपको यह ध्यान रखना है कि अगर एक वॉवेल और एक कॉन्सोनेंट है और नंबर तीन से बड़ा हो तो उसमें से थ्री माइनस कर लेंगे। ओके, सेकंड कंडीशन क्या है वो भी देखिए देखिए। तो second condition, if the alphabets are two consonants, दो कॉन्सोनेंट हैं and the number is with them is greater than five, और उनके साथ का नंबर जो है वो पांच से बड़ा हो, then change the letter with the previous letter of the alphabetical order. यानी अगर हमारे पास दो कॉन्सोनेंट हो और उसके साथ का नंबर पांच से ज्यादा हो तो उन दो कॉन्सोनेंट से इमीडिएट प्रीवियस यानी उसके ठीक प्रीसीडिंग जो लेटर्स होंगे अल्फाबेटिकली वो हमें नोट डाउन करने हैं। जैसे देखिए यहां पर एम टी नाइन, तो एम और टी ये दोनों कॉन्सोनेंट है और इसके साथ का नंबर पांच से बड़ा है, तो एम का प्रीवियस लेटर होता है m minus one is L और टी का प्रीवियस होता है एस, तो एल एस नाइन बन जाएगा ये। उसी तरह देखिए तो और कहीं तो ये कंडीशन अप्लाई नहीं हो रही। देखो ये दो कॉन्सोनेंट तो हैं लेकिन इसके साथ का नंबर पांच से बड़ा होना चाहिए था, ये पांच के बराबर है, बड़ा नहीं है, दैट्स वाई यहां अप्लाई नहीं हो रहा। बाकी सारी जगह सिंगल अल्फाबेट है तो बाकी सारी जगह पर ये कंडीशंस अप्लाई नहीं होंगे। तो ये हुआ स्टेप वन से स्टेप टू के चेंजेस। आइए जरा स्टेप टू से थ्री में क्या हो रहा है इसे समझ लेते हैं। तो देखिए स्टेप टू से थ्री में क्या हुआ, यू एल वन, पहले अगर फर्स्ट कॉलम को देखिएगा, इस कॉलम को ध्यान से देखिए, यू एल वन ये टॉप से यहाँ देखिए मिडिल में आ गया, यानी एक प्लेस नीचे आ गया, शिफ्ट हो गया। एल एस नाइन जो मिडिल में था वो नीचे आ गया, यानी ये भी एक प्लेस नीचे शिफ्ट हो गया। और ई के फाइव जो बॉटम में था वो ऊपर चला गया, यानी टॉप वाला आ गया मिडिल में, मिडिल वाला आ गया बॉटम में और बॉटम वाला चला गया टॉप में। इसी तरह थर्ड कॉलम को देखिए, इस थर्ड कॉलम को भी, तो एफ थ्री टॉप से आ गया मिडिल में, नीचे आ गया। ए सी फोर मिडिल से आ गया बॉटम में, ये भी नीचे आ गया, और आई नीचे से चला गया ऊपर, यानी टॉप में। ठीक है, नेक्स्ट बीच में क्या हो रहा है, तो देखो यहाँ नंबर था ओ टू और आर एस फाइव, नंबर तो अपनी जगह पर ही है टू एंड फाइव, इनमें कोई चेंज नहीं हुआ, लेकिन ये ओ को बना दिया गया है आर, ओ को आर बनाने के लिए अल्फाबेटिकली थ्री ऐड करना पड़ेगा, और आर एस बन गए हैं डब्ल्यू एक्स, यानी इनमें जो एडिशन हुआ है वो फाइव ऐड हुआ है, तो आर एस बन गया डब्ल्यू एक्स, तो इसमें एडिशन कितना हुआ है फाइव, पाँच ऐड किया गया। ठीक है, तो इसे बस हमें ध्यान रखना है। अब जो चेंजेस हमने यहाँ देखा है, सेम चेंजेस, सिमिलर चेंजेस हमें इस बॉक्स के साथ भी करना है। तो आइए चलिए इस बॉक्स के साथ इस चेंज को करके देखते हैं, और फिर इससे रिलेटेड आपको कुछ क्वेश्चंस मिलेंगे, उन क्वेश्चन का आंसर करना होगा। चलिए, तो सबसे पहले इनपुट से स्टेप वन बनाया जाए। जैसा कि हमें पता है स्टेप वन में जो चेंज हो रहा है उनमें सारे नंबर्स तो अपनी जगह पर हैं, नंबर्स में कोई चेंज नहीं हुआ। ध्यान से देखिए, फाइव थ्री टू ये सारे अपनी अपनी जगह पर होंगे, फाइव थ्री एंड टू, एट सिक्स तो एट एंड सिक्स, फाइव सेवन, फाइव एंड सेवन। अल्फाबेट जो है चेंज हो जाएँगे। अब एम ओ आ जाएगा ऊपर, तो ये बन जाएगा एम ओ फाइव, और ए आ जाएगा एम ओ की जगह पर, तो यहाँ आ जाएगा ए। एल एम और एस आपस में पोजीशन चेंज करेंगे तो ये बन जाएगा एस थ्री, ये बन जाएगा L M seven. F T और जी आपस में पोजीशन चेंज करेंगे तो ये बन जाएगा जी टू और यहाँ आ जाएगा एफ टी। और जेड यू और बी सी आपस में चेंज करेंगे तो बी सी आ जाएगा जेड यू की जगह और जेड यू चला जाएगा बी सी की जगह। ये हमारा स्टेप नंबर वन तैयार होता है। अब स्टेप नंबर टू के लिए कंडीशंस जो है उसका ध्यान रखना है। पहले कंडीशंस अप्लाई कर लेंगे और फिर काम करेंगे। तो हमारे पास कंडीशंस क्या है उस पर आते हैं।
चलिए, कंडीशन पहली थी क्या, एक कॉन्सोनेंट और एक वॉवेल और उसके साथ का नंबर अगर तीन से बड़ा हो तो उस नंबर से तीन माइनस करना। पहले ये देखिए, तो एक कॉन्सोनेंट एक वॉवेल और इसके साथ का नंबर तीन से बड़ा है, यानी फाइव में से थ्री माइनस कर लेंगे, सो फाइव माइनस थ्री बिकम्स टू, तो ये बन जाएगा एम ओ टू। यहां देखिए ये दो कॉन्सोनेंट है, यहां भी दो कॉन्सोनेंट है, यहां भी दो कॉन्सोनेंट है, यहां देखिए एक कॉन्सोनेंट और एक वॉवेल है और इसके साथ का नंबर थ्री से बड़ा है, तो इसमें से थ्री माइनस हो जाएगा, यानी सिक्स में से थ्री माइनस कर लेंगे तो ये बन जाएगा जेड यू थ्री। ठीक है, अब सेकेंड कंडीशन पर आते हैं। सेकेंड कंडीशन ने क्या बोला था कि दो कॉन्सोनेंट अगर हो और साथ का नंबर पांच से बड़ा हो तो क्या करेंगे, दोनों के प्रीवियस लेटर लेंगे। जैसे देखिए बी एंड सी कॉन्सोनेंट है और सात का नंबर पांच से बड़ा है, तो इन दोनों के ठीक प्रीवियस लेटर्स, यानी बी के अल्फाबेटिकली प्रीवियस क्या आता है ए, और सी के अल्फाबेटिकली प्रीवियस आता है बी, तो ये बन जाएगा ए बी एट। यहां देखिए दो कॉन्सोनेंट तो है लेकिन नंबर पांच से बड़ा नहीं है, यानी यहां अप्लाई नहीं होगा, लेकिन यहां अप्लाई होगा चूंकि दो कॉन्सोनेंट है और इसके साथ का नंबर पांच से बड़ा है, तो दोनों के अल्फाबेटिकली प्रीवियस लेटर्स, तो एल का प्रीवियस लेटर होता है के और एम का प्रीवियस होता है एल, तो ये बन जाएगा के एल सेवन। ठीक है, तो हमने दोनों कंडीशंस अप्लाई कर ली, कॉन्सोनेंट वॉवेल वाली पहली कंडीशन भी जिसके अकॉर्डिंग ये दो चेंज हुए, और दो कॉन्सोनेंट और नंबर पांच से बड़ा ये दो चेंज हुए। बाकी किसी में कोई चेंजेस नहीं है तो बाकी सारे अपनी जगह पर आ जाएंगे, यानी यहां आ जाएगा F T five S three G two A. ये हमने बना लिया स्टेप नंबर टू। अब इसी तरह से स्टेप नंबर थ्री बनाएंगे। चलिए तो स्टेप नंबर थ्री बनाते हैं। थ्री का चेंज हमने देखा है, ध्यान से अगर देखिएगा तो स्टेप नंबर थ्री में ध्यान से देखिए तो जो फर्स्ट कॉलम है उसमें चेंज क्या हुआ, टॉप वाला मिडिल में, मिडिल वाला बॉटम में, बॉटम वाला टॉप में। तो यहां पे भी ये करेंगे, एम ओ टू टॉप में है, ये आ जाएगा मिडिल में, ए बी एट मिडिल में है, ये आ जाएगा बॉटम में, और बॉटम वाला टॉप में, यानी एफ टी आई फाइव ये आ जाएंगे टॉप में। अच्छा, थर्ड कॉलम में भी सिमिलर चेंज है, टॉप वाला मिडिल में, मिडिल वाला बॉटम में और बॉटम वाला टॉप में। तो जी टू आ जाएगा टॉप से मिडिल में, जेड यू थ्री मिडिल में था तो ये बॉटम में, और ए जो बॉटम में था वो टॉप में। अब हमने सेकंड कॉलम पर बात किया तो ये बात किया था कि नंबर्स की पोजीशन में कोई चेंज नहीं है, तो नंबर्स अपनी जगह रहेंगे, यानी यहां थ्री आएगा और यहां सेवन आएगा।
अल्फाबेट में क्या हो रहा था, तो देखो O को बनाया गया R, यानी O plus three is R, तो S में भी थ्री ऐड करना होगा, so S plus three becomes V, तो यहां आ जाएगा V। और नीचे के जो दो अल्फाबेट हैं उनमें फाइव ऐड करना पड़ रहा है, R plus five is W and S plus five is X, तो के एल में भी फाइव ऐड कर लें, तो फाइव ऐड करेंगे तो ये बन जाएगा P Q seven, P Q seven. तो ये हमारे नीचे वाले इनपुट का काम अब पूरा होता है, तीनों स्टेप्स हमने फ्रेम कर लिए हैं, ठीक है। अब इससे रिलेटेड आपको कुछ क्वेश्चंस दिए जाते हैं जिसको हमें आंसर करना है। क्वेश्चन बहुत सिंपल है, कोई बहुत ज्यादा टिपिकल क्वेश्चंस नहीं होते। जैसे ये बोला गया which element comes in step two in the second column of third row. Step two के सेकंड कॉलम के थर्ड रो में क्या आ रहा है, तो के एल सेवन आ रहा है, तो हमारा आंसर होगा के एल सेवन। इसी तरह पूछा गया which element replaces A B eight in step three. A B eight को किस एलिमेंट ने रिप्लेस किया, तो इसकी जगह क्या आ गया एम ओ टू, तो हमारा आंसर होगा M O two. A B eight को रिप्लेस करने वाले एलिमेंट कौन है, तो एम ओ टू। तो देखिए आपके पास कुछ इसी तरह के क्वेश्चंस मिलते हैं। अगर हम बात करें बॉक्स बेस्ड इनपुट आउटपुट या इसे मैट्रिक्स बेस्ड इनपुट आउटपुट भी बोलते हैं, यहां पर ये क्वेश्चन जो है ये आपके 2017 SBI PO मेन से मैंने पिक किया है। आइए बढ़ते हैं जरा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, अगले क्वेश्चन को देखते हैं कि अगले क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व करना है। आइए चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की ओर और जरा यहां देखते हैं कि इसमें क्या-क्या चेंजेस हो रहे हैं, किस तरह से चेंजेस हो रहे हैं, जरा इसे देखते हैं जरा, ठीक है। तो यहां इनपुट और आपको तीन स्टेप्स मेंशन्ड हैं और इन तीन स्टेप्स की बेसिस पर हमें समझना हर एक स्टेप में किस प्रकार का चेंज हो रहा है। अब जरा इनपुट से स्टेप वन के चेंज को देखिए, तो स्टेप नंबर वन में चेंजेस लाने के लिए आपको एक कंडीशन गिवन है, हमें उस कंडीशन को फॉलो करना है। कंडीशन क्या बोल रहा है, replace the letters with their immediate following letter in the alphabetical series. यानी जो भी लेटर हैं उनके इमीडिएट फॉलोइंग यानी नेक्स्ट लेटर, यानी जैसे देखो बी है तो बी की जगह सी, एच की जगह आई, के की जगह एल, आई का नेक्स्ट जे, पी का नेक्स्ट क्यू, आर का नेक्स्ट एस। सभी में देखो नेक्स्ट लेटर, डी का नेक्स्ट लेटर ई, के का नेक्स्ट लेटर एल, वी का नेक्स्ट लेटर डब्ल्यू, एस का नेक्स्ट लेटर टी, यहां भी देखिए एफ का नेक्स्ट लेटर जी, टी का नेक्स्ट लेटर यू, जी का नेक्स्ट लेटर एच, एक्स का नेक्स्ट लेटर वाई, एम का नेक्स्ट लेटर एन और वाई का नेक्स्ट लेटर जेड। तो जो अल्फाबेट है आप ये समझ सकते हैं स्टेप वन में क्या हो रहा है, अल्फाबेट की पोजीशन में वन ऐड किया जा रहा है, अल्फाबेट प्लस वन।
और नंबर्स के साथ क्या बोला जा रहा है, and increase the number by two. तो नंबर में कितना ऐड करना है, दो ऐड कर देना है। यानी देखो यहाँ नंबर सिक्स था तो six plus two eight, nine plus two eleven, three plus two five, five plus two seven, five plus two seven, four plus one, four, four plus two six, one plus two three, six plus two eight, सभी में दो दो ऐड कर दिया गया। तो मेरे ख्याल से स्टेप नंबर वन तो बहुत ईजी था। अल्फाबेट में वन ऐड करना है, वन ऐड करने पर जो अल्फाबेट आता वो लिखना है और नंबर्स में टू ऐड करना था। अब आइए जरा समझते हैं स्टेप नंबर वन से टू के बीच क्या चेंज हुआ। स्टेप वन से टू के बीच के चेंजेस को देखते हैं जरा। <clears throat> तो देखिए यहां पर गौर से स्टेप टू के लिए भी आपको सर्टेन कंडीशंस गिवन है। क्या क्या कंडीशन है, तो देखो दो कंडीशन हमें दी गई, कंडीशन वन एंड कंडीशन टू। पहली कंडीशन ये बोल रही है कि if the element contains one even number, element में क्या आ जाए, एक इवन नंबर आ जाए, then subtract two from the number, number से दो माइनस कर लो, ठीक है। तो अगर इवन नंबर दिखा तो इवन नंबर माइनस टू कर लेना, पहला काम। And exchange the position of the letters after replacing each by their immediate preceding letter, यानी अल्फाबेट से माइनस वन करके और उनकी पोजीशन को क्या करना है, आपस में इंटरचेंज करना है। तो पोजीशन को इंटरचेंज करना है और इंटरचेंज करने के साथ साथ माइनस वन करना है। ये पहली कंडीशन है। जैसे सी आई एट, देखो नंबर इवन है, तो अगर नंबर इवन है तो आठ में से दो कम कर लो, देखो नंबर छह बन गया। और इसके साथ साथ सी और आई इन दोनों को आपस में इंटरचेंज करेंगे और इनकी लेटर की पोजीशन से वन माइनस, यानी आई माइनस वन एच, तो पहला लेटर एच आना चाहिए, देखिए एच है, और सी माइनस वन आई तो दूसरा letter, C minus one B तो दूसरा लेटर बी आ जाना चाहिए। तो आई माइनस वन एच पहले प्लेस पर और सी माइनस वन बी ये आई की जगह पर, एच और बी। इसी तरह देखिए जहां भी इवन नंबर्स दिख रहे हैं, जैसे यहां इवन दिखा तो सिक्स, सिक्स में से दो कम कर दिया, चार बना दिया, और ये दोनों लेटर्स आपस में चेंज हुए और इनकी पोजीशन से माइनस वन किया जा रहा है। तो जी में से एक कम किया एच और, अ, जी में से एक कम किया एफ और एफ को लिखेंगे यू वाले स्थान पर पीछे, और U minus one T, T आ जाएगा फर्स्ट प्लेस पर। उसी तरह देखिए ये भी एक इवन नंबर है, तो एट माइनस टू सिक्स, और इन ये दोनों आपस में पोजीशन इंटरचेंज करेंगे माइनस वन के साथ साथ, तो N minus one M, M आ जाएगा लास्ट में और Z minus one Y, Y आ जाएगा फर्स्ट प्लेस पर।
तो ये है पहली कंडीशन। अब जरा दूसरी कंडीशन को देखते हैं। सेकंड कंडीशन हमारे पास क्या है? सेकंड कंडीशन ये बोल रहा है if the element contains odd number, अगर एलिमेंट में क्या हो, ऑड नंबर हो, तो ऐड फोर, कितना ऐड कर देना, फोर ऐड कर देना। तो अगर ऑड है तो फोर ऐड कर देना। And replace each letter by their immediate next letter of the alphabetical series, यानी अल्फाबेट में वन ऐड कर देना। इसके साथ साथ क्या करना है, अल्फाबेट में वन ऐड, तो अल्फाबेट प्लस वन। तो अगर ऑड होगा तो नंबर में चार ऐड करेंगे और अल्फाबेट में नेक्स्ट लेटर बेसिकली, ठीक है, नेक्स्ट लेटर। जैसे देखिए ये एक ऑड नंबर है सेवन, तो देखो सेवन में फोर ऐड करना होगा। सेवन में फोर ऐड करने पर कितना आ गया, तो सेवन प्लस फोर इलेवन, देखिए इलेवन आ गया। और ई का नेक्स्ट लेटर क्या होगा, एफ, एफ लिख दिया, और एल का नेक्स्ट लेटर एम। तो इसमें ऐड किया फोर और E plus one L plus one. यहां भी देखो सेवन है तो सेवन में फोर ऐड कर देंगे, सेवन प्लस फोर इलेवन, देखो इलेवन बन गया। डब्ल्यू प्लस वन एक्स, तो फर्स्ट लेटर एक्स, और T plus one U, last letter U. इनकी पोजीशन में चेंज करने नहीं बोला, हम इनकी पोजीशन में चेंज नहीं करेंगे। तो बहुत सिंपल है, ये मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा आपको। यहां पे भी देखिए एक ऑड नंबर है तो इसमें भी फोर ऐड करना, फोर ऐड किया और H plus one I, Y plus one Z, I Z बन गया, आई सेवन जेड। यहां पे भी देखिए ऑड नंबर है, तो जहां जहां ऑड नंबर है फोर ऐड करोगे और अल्फाबेट में वन। यहां भी देखिए ऑड नंबर है, नंबर में फोर और अल्फाबेट में वन, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, जरा देखते हैं सेकंड से थर्ड स्टेप में क्या हुआ है। तो देखो यहां था एच सिक्स बी, ये बन गया एट एफ टू। ध्यान से देखिए तो एच की अल्फाबेटिकल पोजीशन होती है एट, तो जो अल्फाबेट था उसको नंबर में कन्वर्ट कर दिया, और बी की अल्फाबेटिकल पोजीशन होती है टू, तो देखो एट और टू आ गया। तो जो अल्फाबेट थे उनकी अल्फाबेटिकल पोजीशन लिख दी गई है। अल्फाबेटिकल पोजीशन का मतलब ए से जब जेड की ओर काउंटिंग करते हुए जाते हैं तो किसी भी लेटर की जो काउंटिंग आती है वो उसकी अल्फाबेटिकल पोजीशन कहलाती है। आप इसे असेंडिंग पोजीशन भी बोल सकते हैं, असेंडिंग पोजीशन। तो एच की असेंडिंग पोजीशन एट, बी की असेंडिंग पोजीशन टू, और देखो बीच वाले जो नंबर था नंबर को अल्फाबेट में कन्वर्ट कर दिया। सिक्स्थ प्लेस पर आने वाला अल्फाबेट कौन सा होता है, तो सिक्स्थ प्लेस पर आने वाला अल्फाबेट होता है एफ। तो नंबर को कन्वर्ट कर दिया अल्फाबेट में और अल्फाबेट को कन्वर्ट कर दिया है नंबर में। बाकी सारी जगह भी देखिए तो एफ, एफ की जगह सिक्स आ गया, इलेवेंथ प्लेस पर के आता है और एम की पोजीशन थर्टीन। यहां देखो टी की पोजीशन ट्वेंटी, फोर्थ प्लेस पर डी आता है और एफ की पोजीशन सिक्स, तो ट्वेंटी डी सिक्स।
तो मेरे ख्याल से सारी जगह यही किया जा रहा है स्टेप नंबर थ्री में। तो अब हमें इनके सारे स्टेप में हो रहे चेंजेस का पता चल गया है कि यहाँ चेंजेस किस तरीके से किए जा रहे हैं, ठीक है। तो ये तीनों स्टेप्स कैसे फ्रेम हुए हमें पता चल गया। आइए चलिए जरा इसके जो नेक्स्ट इनपुट दिया है उसे देखते हैं और उसमें सिमिलर सॉर्ट ऑफ चेंज करते हैं, उसमें सिमिलर सॉर्ट ऑफ चेंज करते हैं, ठीक है। चलिए तो जरा देखते हैं अब जो नेक्स्ट इनपुट हमें मिला है वो क्या है। ये देखिए, ये हमें नेक्स्ट मिल गया input S five R K eight U K eight H K eight H L eight Q V five S X four Z V six H Z one E, ठीक है, क्लियर। तो आइए स्टेप वन बनाते हैं जरा, इससे स्टेप वन बनाया जाए। देखिए स्टेप वन में क्या बोला गया, अल्फाबेट में वन ऐड करो, नंबर में टू ऐड करो। तो एस, एस को बना दो टी, नंबर को बना दो seven, R plus one S, ठीक है, के प्लस वन एल, एट में दो ऐड कर देना टेन, और यू में एक ऐड कर दो वी, तो ये बन जाएगा L ten V, K plus one L, eight plus two ten, और H plus one I, L plus one M, eight plus two ten, Q plus one R, V plus one W, five plus two seven, S plus one T, Z plus one, तो जेड का नेक्स्ट लेटर अल्फाबेटिकली लेते हैं A, one plus two three, E plus one F, V plus one W, six plus two eight, H plus one I, X plus one Y, 4 plus 2 6 and Z plus 1 again A। तो ये हमारा इनपुट से फर्स्ट स्टेप बन गया। अल्फाबेट में 1 ऐड करना था, नंबर में 2 ऐड करना था, ये हमने स्टेप नंबर 1 बना लिया। अब आइए इसी तरह स्टेप नंबर 2 देखते हैं। स्टेप नंबर 2 में किस तरीके का चेंज हो रहा है। तो यहाँ हमें फोकस करना है नंबर पर, ऑड है या इवन है। तो पहले देखते हैं इवन। देखो जैसे इवन 10 10 10, तो इसमें क्या करना है, इवन नंबर से 2 माइनस यानी 10 माइनस 2 8 कर लेना। और क्या करना है, अल्फाबेट से माइनस वन करके और उनकी पोजीशन रिप्लेस कर देना है। तो L में से 1 माइनस करेंगे तो K, K को लास्ट प्लेस पर, V से 1 माइनस करेंगे U, U को फर्स्ट प्लेस पर। ठीक है, यहां पे भी यही होगा। ठीक है, नंबर इवन है तो L minus one K, I minus one H और 10 माइनस टू एट। फिर देखा ये भी एक इवन नंबर है तो इसमें भी M minus one L, R minus one Q, ten minus two eight. फिर ये भी एक इवन आया तो I minus one H, W minus one V और एट माइनस टू सिक्स। यहां देखिए A minus one Z, Y minus one X and six minus one four. तो ये हमने इवन नंबर की कंडीशन को लगाया। अब ऑड वाली कंडीशन को देख लो। ऑड में क्या करना है, अल्फाबेट में 1 ऐड यानी T, देखो ऑड नंबर है और ऑड नंबर में 4 ऐड करना है, तो T plus one U, seven plus four eleven और S plus वन T। तो अल्फाबेट में 1 ऐड करना है, ऑड नंबर में 4 ऐड करना है। आइए अब यहां देखिए A plus one B, three plus four, four add करेंगे तो 7 और F plus वन जी। ठीक है, यहां भी लगेगा तो W plus one X, seven plus four eleven और T plus वन U। तो ये बन गया स्टेप नंबर 2। और स्टेप नंबर 3 बनाया जाए तो स्टेप नंबर 3 तो आसान है, क्या अल्फाबेट को नंबर में रिप्लेस करो और नंबर्स को अल्फाबेट में रिप्लेस करेंगे। तो अल्फाबेट को नंबर में और नंबर को अल्फाबेट में। तो U, U की पोजीशन होती है 21, 11th प्लेस पर K आता है और T की पोजीशन होती है 20।
यू की पोजीशन 21, एट्थ प्लेस पर एच आता है और के की पोजीशन होती है 11, तो 21 एच 11। यहाँ देखिए एच की पोजीशन होती है 8, एट्थ प्लेस पर एच आता है और के की पोजीशन होती है 11। क्यू की पोजीशन होती है 17, एट्थ प्लेस पर एच आता है और एल की पोजीशन होती है 12, तो ये हो जाएगा 17 एच 12। ये देखो एक्स ट्वेंटी फोर्थ प्लेस पर आता है, इलेवेंथ प्लेस पर के आता है और यू की पोजीशन होती है 21, तो 24 के 21 बन जाएगा ये। बी की पोजीशन सेकंड, सेवेंथ प्लेस पर जी और जी की पोजीशन 7, तो टू जी सेवन बन जाएगा। एच सिक्स वी, एच जो है, एच की पोजीशन 8, सिक्स्थ प्लेस पर एफ आता है और वी, वी का नंबर होता है 22, 22। जेड की पोजीशन 26, फोर्थ प्लेस पर डी आता है और एक्स की पोजीशन 24। तो देखिए कुछ इस तरीके से ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट होता है। हमने इनपुट के तीनों स्टेप्स फ्रेम कर लिए हैं। अब इससे रिलेटेड आपको कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, उसका हमें उत्तर करना होता है। तो आइए चलिए जरा क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, which of the following element appears in the second column of first row in step 3। Second column first row, step 3, step 3 का सेकंड कॉलम रो नंबर 1 क्या अपीयर होगा? 21 एच 11। तो यहां हमारा आंसर हो जाएगा 21 एच 11। तो स्टेप नंबर 3 के सेकंड कॉलम फर्स्ट रो में आने वाला कौन सा है? 21 एच 11। इसी तरह क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है, which element appears, which element appears in the third row of second column in step number 2। तो ये हमारा स्टेप नंबर 2 है। स्टेप नंबर 2 का थर्ड रो, थर्ड रो ये वाला हुआ, सेकंड कॉलम, सेकंड कॉलम ये वाला हुआ। तो third row second column, it means ये वाला सेल। तो H six V, H six V, तो हमारा आंसर हो जाएगा एच सिक्स वी। ठीक है, इसी तरह क्वेश्चन ये पूछा गया, which element appears in the third column of first row in step 1। तो स्टेप 1 का पहला रो और तीसरा कॉलम, तो पहला रो और तीसरा कॉलम पर क्या आ रहा है? एल टेन आई।
L ten I. तो देखिए कुछ इस तरह के क्वेश्चंस आपको पेपर में पूछे जाते हैं अगर हम बात करें बॉक्स बेस्ड इनपुट से, या इसे मैट्रिक्स बेस्ड इनपुट भी बोलते हैं। आई होप सो आपको समझ में आ गया होगा कि इसे अप्रोच कैसे करना है। बस स्टेप बाय स्टेप क्या चेंजेस हो रहे हैं उस चेंजेस को हमें समझना है। कहीं-कहीं कुछ कंडीशंस गिवन होंगी, उन कंडीशंस को फॉलो करना है और उसे फॉलो करते हुए हमें इसके क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो आई होप सो ये सारे के सारे टाइप्स आपको समझ में आ गए होंगे इनपुट आउटपुट के। ये टॉपिक अभी होता है हमारा कंप्लीट। मिलते हैं अगले सेशन में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you very much and please do like, subscribe and share this video so that you and your friends will get benefited. That's it for the day. Thank you very much.